हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं BHU पाठशाला। BHU पाठशाला एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो आपको educational videos, informative videos, blog video, top star success story और हमारा एक न्यू मुहिम चल रहा है अभी हम लोग काउंसलिंग पे वीडियोज आपको दे रहे हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो मैं आपको समझाऊंगा। वीडियो आज हो सकता है लंबा भी हो जाए, मुझे उसे फर्क भी नहीं पड़ता है, लेकिन आप नहीं देखोगे तो फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा कि जो बातें मैं समझाऊं, ये video I think ten minute fifteen minute का भी हो सकता है, अभी तो मैं इसे पता नहीं है कितना जाएगा, तो डेटा पीछे दिख रहा होगा। और बाय the way फिर भी एक अच्छे से स्माइल प्लीज। आप लोग की जो भी इंक्वायरीज है, नो डाउट की हो सकता है मैं पूरा अभी सॉल्व नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन <clears throat> आपको पता होना चाहिए कि कई बार हम जब परेशान हो जाते हैं, लोग हमें समझाते हैं कि परेशान मत होइए, आपका हो जाएगा, लेकिन फिर भी एक मन में रहता है नहीं, एक बार सामने वाला इंसान अगर हाँ नहीं बोल देगा तो सुकून मिल जाएगा, ऐसा होता है। तो मैं समझ सकता हूँ और हंड्रेड परसेंट जहां हो आप वहां से ही हम लोग भी गुजरे होंगे किसी साल, तो कोई बात नहीं है। लेकिन मैं इस बात का एक प्रॉमिस करता हूं कि अभी ये वीडियो पूरा देखने के बाद आपके दिमाग में लगभग fifty to sixty seventy percent के डाउट जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो please everyone do like and do share, उस घंटे को दबा लेना जिससे आपको अपडेट्स ना छूटने पाए, क्योंकि काउंसलिंग में अभी आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन चाहिए और वो इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मैं प्रोवाइड कराऊंगा। तो देखिए, आपका रिजल्ट आया है, रिजल्ट में बहुत सारी चीजें दिखी, जैसे कि category rank, overall rank, general rank, फिर आपके मार्क्स। मार्क्स एक्चुअली यहाँ पे एक, एक पहला कंफ्यूजन दूर कर दें कि मार्क्स और इंडेक्स एक ही चीज होता है, ठीक है। अब कहानी शुरू होती है, सबसे इन सबको भी छोड़ देते, ठीक है, इसको तो मैं समझाऊंगा ही समझाऊंगा, इन सबको छोड़ देते हैं। आपको अभी करना क्या चाहिए, अभी आपको क्या करना चाहिए, ठीक है, ये मेन मुद्दा है। अभी आपको मेन मुद्दा ये है कि आपको क्या करना चाहिए। देखिए, जाहिर सी बात है रिजल्ट्स आया है, कंफर्मेशन आपको चाहिए कि मेरा होगा कि नहीं होगा, मुझे तैयार रहना है कि नहीं तैयार रहना है। मैं आपको एकदम एक परफेक्ट बात बताता हूं, मतलब ये परफेक्ट बात इसलिए मैं बता रहा हूं जिससे कि कम से कम आप खुद के सेल्फ रेस्पेक्ट में बच जाओगे, मतलब आप कहीं ना कहीं खुद मैच्योर बन जाओगे। I think खुद आप वो जो चीज चाहिए आपको इंफॉर्मेशन के तौर पे आप उसे खुद ले सकते हो, उसके लिए आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। पता है वो क्या है? वो है आपका पोर्टल, ठीक है, और दूसरा है BHU ऑफिशियल।
ठीक है, ये दो चीजें आपको खुद इंफॉर्मेटिव बना देगा। आपका पोर्टल चाहे यूजी चाहे पीजी, वो कुछ ही दिनों में ओपन होने वाला है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये बात बताई भी थी। यूजी का जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा बारह, अबाउट टेन के बाद बारह तक आप देख लेना, बारह तक ओपन होने के पूरे चांसेस उसके दिख रहे हैं। तो जिन लोगों के भी पोर्टल पे काउंसलिंग लेटर इशू हो जाएगा, सिंपल सी बात है, वो काउंसलिंग को फॉलो करेंगे। समझ रहे हो मेरी बात? तो ये काउंसलिंग लेटर ही कहानी शुरू करता है, ठीक है ना। BHU वीसी, ना कोई डीन, ना कोई एच ओ डी, ना मैं, कोई भी नहीं है जो ये क्लियर कर दे कि आपको हॉस्टल मिलेगा, आपको ये सब्जेक्ट्स मिलेंगे और आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। मेरी बात समझ रहे हो? ये ये मैं ये मैनुअली, ये ऑटोमेटिकली होता है, मैनुअली नहीं होता, ये ऑटोमेटिकली होता है। ये खुद मेरिट के बेसिस पे जनरेट हो जाता है और आप इसकी प्रिंट आउट निकलवाते हो, फिर आप काउंसलिंग प्रोसेस को फॉलो करते हो। ये बात मैं इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि आपकी प्रॉब्लम्स को मैं देख रहा हूं। आप लोगों ने रात भर आज सोने नहीं दिया, पूरी रात रिंग करती रही मोबाइल, पूरी रात मैसेजेज, इवन इतना तक कि ऑनलाइन आने पे वीडियो ऑडियो कॉलिंग शुरू हो जा रहे थे। इसलिए समझा रहा हूं मेरे छोटे भाई, मेरे दोस्त, मेरे छोटे भाई बहनों, देखो ये काउंसलिंग पोर्टल का प्लीज वेट कर लो, ठीक है। अभी मैं पूरा स्टोरी सुनाऊंगा तो खुद ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि मैं वो स्यादवाद का सहारा ले रहा हूं कि प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है तो चलो उससे मुंह मोड़ लेते, ऐसा नहीं है। मैं आपके साथ अभी भी हूं, हमेशा हूं, काउंसलिंग तक रहूंगा, एडमिशन तक रहूंगा, ठीक है। तो सभी लोगों को बहुत सारी शुभकामनाएं। जिन लोगों ने अच्छे मार्क्स लाए हैं, जिन लोगों ने अच्छे मार्क्स नहीं लाए हैं, उनके लिए एक सजेशन है मेरे साइड से, अभी कोई बात नहीं है, जीवन रुकता नहीं है कभी, आप आराम से नेक्स्ट स्टेप के लिए आगे बढ़ो। अपने मम्मी से, अपने गार्जियन से, अपने फादर, अपने पेरेंट्स से, I mean अपने टीचर्स वगैरह से बात कर लो कि मुझे क्या करना चाहिए, मेरे मार्क्स इतने आए हैं, इतने आए हैं। फिर आगे के लिए सोचो, बैठना तो चाहिए ही नहीं। मेरा मानना है हमेशा चलते रहो, हंड्रेड परसेंट कभी तो कभी सफलता हाथ लगनी है। और ये BHU कुछ है ही नहीं, आप बस शिद्दत से लग जाओ, समझ में आ रहा है। और अभी कुछ ही दिनों बाद फिर से फॉर्म आने वाला है, भरना, तैयारी करो, निकल जाएगा। और इंडिया में बस BHU थोड़ी है, इतनी सारी यूनिवर्सिटीज है। एक प्लान तैयार करो, एक डायरी पे पूरा प्लान तैयार करो कि हाँ मुझे इस यूनिवर्सिटी से ये करना है, यहां से ये करना है, उसके अकॉर्डिंग काम करो। रफ टफ काम करने से नहीं, मतलब देखो रफली काम करोगे तो रफली रिजल्ट आएंगे, शिद्दत से काम करोगे अच्छे रिजल्ट आएंगे।
तो बहुत सारी बातें बताने के लिए, लेकिन मुझे पता है कि आप लोगों को थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा। चलिए मुद्दे की बात करते हैं दोस्तों। प्लीज BHU पाठशाला का न्यू बैच भी स्टार्ट हो रहा है, BHU पाठशाला का न्यू चैनल भी है योग गुरुकुल, उसे ज्वाइन कर लो सर्च करके यूट्यूब पे। न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, उसके लिए कॉल करके मेरे से इंफॉर्मेशन ले लो। बहुत बेहतरीन स्टडी मैं कराऊंगा, मैं खुद कराऊंगा, हाँ, आ, साथ में पढ़ूंगा, साथ में पढ़ना, उसमें क्या है भाई, सफलता असफलता सबके हाथ में थोड़ी होता है। तो जाहिर सी बात है कि हम जब कर्म करने निकलते हैं तो हमारे हाथ में कुछ भी मिल सकता है, हम असफल भी हो सकते हैं, सफल भी हो सकते हैं। लेकिन आ, लेकिन इस बात की खुशी होनी चाहिए कि आपने उसके लिए शिद्दत से मेहनत की है। ठीक है, मुझे मैंने भी बहुत सारे एग्जाम दिए होंगे, जरूरी नहीं है कि मेरे निकले हों, आपके भी बहुत सारे एग्जाम आप दोगे, हो सकता है ना निकले, लेकिन उसके लिए वर्क करना जरूरी होता है। खुद के अंदर से आवाज एक बार आनी चाहिए, कोई बात नहीं है, मैंने किया था उसके लिए। ठीक है मेरे दोस्तों, देखिए जो सीट है आर्ट्स एंड सोशल साइंस का जो सीट है वो ये पूरा मैंने इंटीग्रल कॉलेज और एफिलिएटेड कॉलेज के साथ मैंने बता दिया है। ये बीए का स्पेशल वीडियो होगा। अब मुझे एकदम पता, पूरा विश्वास है ये वीडियो बहुत लंबा होगा, लेकिन फिर भी कोशिश कीजिएगा कि आप अपने डाउट्स को क्लियर करने के लिए इस वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है, इस बार की जो दो हज़ार बीस का जो बुलेटिन है उसमें सात सौ के आसपास सात सौ प्लस आपको सीटें मिलेंगी आर्ट्स में, मेन कैंपस एफ एम सी जिसे बोलते हैं फैकल्टी ऑफ मेन कैंपस। लेकिन अभी मेरा खुद ऑफिशियल बातें हुई हैं तो पच्चीस परसेंट सीट बढ़ने की वजह से एक हज़ार प्लस हम लोगों के लिए सीट हो जाती है। हम लोगों के मतलब यहाँ पे वर्ड यूज करने का मतलब है कि इसमें इंप्लाई वर्ड और इसमें ई डब्ल्यू एस का इंटरफेरेंस नहीं होगा। एम एम वी की जो सीटें होंगी दो सौ छियासी प्लस मैंने लिखा है, लेकिन ये भी टेन परसेंट ई डब्ल्यू एस इस पे लगेगा, फिर पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। मतलब ये जितनी सीटें लिखी गई हैं ये कम वाली लिखी गई है, अभी इस वाली सीट को छोड़ने के बाद ये सब में सीटें बढ़नी बाकी है। इससे आपके सिलेक्शन के आसार बढ़ जाते हैं, चांसेस बढ़ जाते हैं। परेशान मत हो, ये वाला वर्ड याद रखो, ठीक है। काउंसलिंग, पार्टिसिपेट काउंसलिंग में सबको करना है, ठीक है। चलो, ए एम पी जी में जो सीट है आर्ट्स में तीन सौ तिरासी प्लस है, वी के एम में है। अच्छा, मैं यहाँ पे और क्लियर कर दूं कि बॉयज के लिए कौन से कॉलेज है, तो main campus means F M C और यहाँ पे डी ए वी नीचे, ये दो सीट दो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, ये बस आपके मेन बॉयज और गर्ल्स के लिए है। लेकिन बाकी के बीच में M M V, A M P G, V K M, V C W, ये सभी बनारस में ही पाए जाने वाले यूनिवर्सिटीज हैं जो कि BHU यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। और ये सभी यूनिवर्सिटीज मेरे दोस्त जो है आ, में बस ओनली गर्ल्स पढ़ती हैं। तो सबसे पहले तो मेरी सभी छोटी बहनें खुश हो जाओ, ठीक है, सभी अच्छी सी स्माइल दे दो, क्योंकि देखो मेरे दोस्त एक बार ध्यान रखो, आपको आप ना बॉयज से बहुत आगे निकल गए।
भाई लड़का क्या करेगा बेचारा, इसमें खेलेगा फिर उसमें आके इसमें प्लेग्राउंड में छक्के चौके लगाएगा। भाई आपका तो पूरा है ना ग्राउंड, पूरा ओपन ग्राउंड है, खेलो खूब क्रिकेट कबड्डी खो खो जितना खेलना है पूरा पूरा। तो एक तरह से आप तो परेशान ही मत हो, क्योंकि ऊपर वाले ने आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा चीजें बना दी है। चलो भाई ठीक है, ऐसा करो गर्ल्स ज्यादा पढ़ लेना, बॉयज थोड़े से कम पढ़ लेना, ठीक है, प्लीज माइंड मत करना। तो ये चीजें रही, आप सीट देख ही लियो, ये सोशल साइंस की सीटें हैं। मेन कैंपस में ये बढ़ेगा, पांच सौ तिहत्तर मैंने पांच सौ तिहत्तर लिखा है, ये बढ़ेगा, ये बढ़ेगा पच्चीस परसेंट बढ़ेगा, फिर बीस परसेंट रिजर्वेशन और टेन परसेंट लगेगा ई डब्ल्यू एस का। ई डब्ल्यू एस टेन परसेंट इस बार बढ़ेगा, मतलब पांच परसेंट पिछली बार लगा था, मतलब सौ पे पांच सीटें रखी गई थी ई डब्ल्यू एस की, लेकिन इस बार कितना रखा जाएगा, दस रखा जाएगा, दस परसेंट। तो सौ पे दस सीटें रखी जाएंगी ई डब्ल्यू एस की। एम एम बी की जो सीटें हैं ये बढ़ेंगी, जितनी लिखी है इससे पच्चीस परसेंट ए भी ए भी ए भी, इस तरीके से सभी चीजें मैंने यहाँ पे सीट पहले दिखा दिया है, जिससे कि मुझे आगे चीजें एक्सप्लेन करने में आसानी रहे। कट ऑफ की बात करते हैं तो देखो इस बार मैंने कट ऑफ को थोड़ा सा लगभग चेंज करने का मूड नहीं था, क्योंकि देखो एक बात ध्यान कर लो, बीए जो है ना ये दो चीजों से मिलके बना है, आर्ट्स एंड सोशल साइंसेस। ये दो फैकल्टीज से मिलके बीए बनता है BHU में, समझ रहे हो। तो जो बच्चे हैं ना, मान लो कि मैंने बोला पैंतीस हजार बच्चे आर्ट्स में फॉर्म डाले और वही चालीस हजार बच्चे सोशल में फॉर्म डाले। सेट पढ़ाई होगा, इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर सेट है, मैथमेटिक्स जो लोगों लिया होगा। लगभग साठ परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो इन दोनों में ही फॉर्म डाले हुए हैं। कितने परसेंट? साठ परसेंट बच्चे ऐसे। अब मेरी एक बात बताओ, कट ऑफ का जो रैंक है और जो मार्क्स है वो क्या वेरी नहीं करेगा? भाई एक बात बताओ, ये लड़का जो साठ परसेंट है वो किसी एक ही फैकल्टी में न जाएगा, वो या तो आर्ट्स में जाके पढ़ेगा या सोशल में जाके पढ़ेगा। ऐसा तो है नहीं ना कबड्डी कबड्डी खेलते दोनों पाला में कबड्डी खेलेगा, इधर भी खेलेगा इधर, ऐसा तो नहीं है। मानता हूं कि दोनों फैकल्टी बगल बगल है, लेकिन ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि दोनों जगह एनरोलमेंट कराए। और एक फैक्ट बता देता हूं, BHU में BHU में एनरोलमेंट एक ही बार होता है, ठीक है, ध्यान रखना। मींस एडमिशन एक ही बार होता है यहाँ पे, जो इनरोलमेंट नंबर होता है वो एक ही मिलता है। आप अलग अलग कोर्सेज में एडमिशन ईयर वाइज ले सकते हो, लेकिन इनरोलमेंट नंबर एक ही होता है यहाँ पे। तो आर्ट्स एंड सोशल में सिक्सटी परसेंट। अब मैं अगर बोलूं कि अभी मैं इसको थोड़ा ब्रेक करता हूं, मैं पहले जनरल रैंक वाइज समझाता हूं तो समझ में आएगा। अब देखो ये जो है सोलह सौ मैंने लिखा है जनरल रैंक। पता है, मुझे पता है कि एक हजार सीट है, सोलह सौ पे कैसे मिल जाएगा, जबकि इसमें रिजर्वेशन अभी बाकी है, एस टी एस सी वगैरह। मैं कैटेगरी रैंक को लीव आउट कर रहा हूं, मैं यहाँ पे आपका ओवरऑल रैंक बेसिस पे कैटेगरी डिफाइन कर रहा हूं, मतलब सिलेक्शन डिफाइन कर रहा हूं आपके काउंसलिंग को, ठीक है। इसलिए मैंने ये बढ़ा के लिखा है क्योंकि ये आधा बच्चे आर्ट्स में जाएंगे, आधा बच्चे सोशल में, और इस समय से लगभग दस परसेंट बच्चे ऐसे भी होंगे जो एडमिशन नहीं लेंगे। मेरे काउंसलिंग के टाइम पे ऐसा जरूर हुआ था कि मेरे अगल और मेरे बगल में खड़े हुए जो भी बच्चे थे वो BHU कैंपस में नहीं दिखते हैं, जबकि मैं दिखता हूं। क्यों? क्योंकि उनको BHU रास नहीं आया, उनको कहीं और जाना था, वो चले गए। बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटीज हैं जहां पे बच्चे ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं, BHU में क्यों आएंगे? बहुत सारे even I I T J E E main के भी ऐसे बच्चे हैं जो कि आर्ट्स का भी पेपर डाल दिए थे कि कहीं नहीं होगा, अब उनका कहीं उधर निकल गया तो उधर चले जाएंगे। अगर एक एक परसेंट भी अगर इफेक्ट डालता है ऐसे तो बच्चों की क्या होगा, बच्चे लीव आउट करेंगे तो आपकी सीटें बढ़ेंगी। इसलिए पेशेंस रखो, ध्यान क्या रखना है कि काउंसलिंग पोर्टल ओपन होने दो। मैं पहले ही बोल चुका हूं कि कोई भी ऐसा बंदा नहीं है, कोई भी इतना बड़ा विद्वान नहीं है जो आपके एडमिशन को एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर बता पाए। तो आगे बढ़े स्टोरी। एक हजार जनरल रैंकिंग मैंने इसलिए लिख रखी है क्योंकि एक हजार जनरल रैंकिंग पे अच्छे सब्जेक्ट्स मिलने के पूरे आसार दिख रहे हैं। अब यहां पे कहानी ये बन जाती है कि अच्छा सब्जेक्ट्स कौन सा होता है। मुझे एक बात बताओ, अक्सर हम लोगों ने एक वर्ड सीखा होगा, हमें अच्छी किताबें पढ़ना चाहिए। उसके जस्ट बाद एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि आखिर अच्छी किताब कौन सी होती है। फिर भी वो ठीक है, उस टॉपिक को भी कंटिन्यू किया जाएगा। अगर मैं बोलूं कि अच्छे कोर्स सब्जेक्ट्स कौन से होते हैं तो लोगों का अलग अलग पसंद पे अलग अलग अच्छे सब्जेक्ट्स हो सकते हैं। हो सकता है कोई हिंदी भाषी मींस एक्सट्रीमली हिंदी भाषी लड़का हो, उसे हिंदी चाहिए तो उसको एक सौ पचासी पे मिल जाएगा। हो सकता है किसी को ज्योग्राफी में बहुत इंटरेस्ट हो तो फिर तो उसे ज्योग्राफी दो सौ प्लस पे मिलेगा, हो सकता है उससे भी ज्यादा पे। लेकिन डिमांडिंग टॉपिक है, परेशान करता है आपको, तो मैं इसका एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि अच्छे सब्जेक्ट्स कौन से होते हैं। मैं उसके रेफरेंस पॉइंट, किस रेफरेंस पॉइंट पे बनाऊंगा तो यू पी एस सी वगैरह पे और आगे प्रोफेसर वगैरह लाइन पे मैं बता दूंगा कि कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने चाहिए, ठीक है। उसके बाद ओ बी सी का ये ओवरऑल रैंक है, कैटेगरी मत समझ लेना। ओ बी सी में अगर कोई लड़का है ओवरऑल रैंक दो हज़ार है तो एडमिशन हो जाएगा। एस सी में पच्चीस सौ है, हो जाएगा ओवरऑल रैंक। एस टी में तीन हजार है, हो जाएगा। ये बस मैंने एफ एम सी का बताया है, ये बस अभी एक हजार सीटों का सिलेक्शन का बता रहा हूं। अभी ये नीचे पूरा लगभग सात से लगभग पंद्रह सौ मुझे लग रहा है कि पंद्रह बारह सौ सीटें इधर होंगी और वही लगभग एक हजार सीटें इधर होंगी। अभी इतनी सीटें मैंने छोड़ रखी है। तो सोचो कि अभी एडमिशन के कितने आसार दिख रहे हैं इसमें। सोचो कि इतने रैंक तक मैं एडमिशन अभी एफ एम सी में गिना दिया। अभी तो मैं क्या बोल रहा हूं कि जो लोग भी ये दो सौ प्लस, एक सौ अस्सी प्लस, एक सौ साठ प्लस में हो, वो एडमिशन के चांसेस अपना सोच लो कि होने के चांसेस है किसी न किसी कॉलेजेस में। ये दो सौ प्लस वाले तो मेन कैंपस में चले जाएंगे। तो उम्मीद नहीं खोना है, ठीक है। काउंसलिंग पोर्टल ओपन होने दो। ये मैंने यहाँ पे इसलिए लिख रखा था कि दो सौ प्लस वाले बच्चे जो है सेफ जोन में भी हैं और इनको मन चाहे सब्जेक्ट्स मिलने के चांसेस है। प्लीज हॉस्टल के लिए भी मत परेशान होना, वीडियोज मैंने हॉस्टल पे बना रखे हैं, ठीक है। एक सौ अस्सी लगभग इसमें भी अच्छे सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे। एक सौ साठ में थर्ड लैंग्वेज के साथ आपको सब्जेक्ट्स मिलेंगे, मतलब फॉरेन लैंग्वेज के साथ। एक सौ अस्सी में भी लगभग आपके मन चाहे सब्जेक्ट्स हो सकता है ना मिले। इनके इनके सिलेक्शन और इनके एडमिशन वगैरह सब इनके फिक्स है। इस बार एक और वेरिएशन देखने को मिला कि हम लोग के टाइम पे जो लड़का दो सौ प्लस जा रहा था उसकी रैंकिंग लगभग दो सौ, तीन सौ आ रही थी। इस बार जो लड़का दो सौ पे है उसकी रैंकिंग मुझे लग रहा है आप में से किसी का होगा देखना, शायद पाँच सौ के भी नीचे गया होगा। एक बात और मुझे समझ में आई इस बार कि दो सौ चालीस, दो सौ चालीस के ऊपर जाने पे लड़का तुरंत टॉप हंड्रेड में आ गया है, लेकिन वो जैसे ही दो सौ तीस के नीचे जाता है उसकी रैंकिंग भाग के तुरंत तीन सौ नीचे चली जाती है। इसका मतलब क्या है कि बच्चा दो सौ चालीस और दो सौ तीस के बीच में बहुत ज्यादा है और ये वही बच्चे हैं जो कि आर्ट्स और सोशल में चले जाएंगे, तो नीचे से आपकी सीटें बढ़ेंगी, फिर फिर आप आओगे उनकी सीट पे। अभी ई डब्ल्यू एस अलग है, उसमें बच्चा जाएगा, जनरल का बच्चा फिर अपनी कैटेगरी में चला जाएगा, फिर इधर बहुत स्टोरीज है। मतलब मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से कि आप परेशान मत हो, ठीक है। धीरे धीरे करके काम करते हैं। हाल तो यूं हो गया है कि आ, मतलब एक साथ इतने सारी चीजें आप चाहते हो कि हो जाए तो थोड़ी सी प्रॉब्लम्स है हम लोग के साथ, लेकिन मैंने बोला है कि मैं साथ दूंगा तो साथ दूंगा, एडमिशन तक दूंगा पूरा। तो प्लीज एक अच्छी सी स्माइल देना, खुद पे भरोसा रखो, अपने गार्जियंस वगैरह से बात करो, आगे लाइफ में क्या करना है उस पे वर्क करो। बेसिकली मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि आप अपने काउंसलिंग पोर्टल का वेट करो, उसको आने दो, ओपन होने दो, फिर पेड पे है, रेगुलर पे है, कैसे होगा ये जान जाओ कि कोई धोखाधड़ी नहीं कर सकता आपके साथ। यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है कि जो आपकी सीट को बेच देगा, एकदम इम्पॉसिबल कहानी है।
आप बस धीरे धीरे एक एक स्टेप को बस पहचानो। बस आपको क्या लगता है कि क्या मैं ऐसे ही अचानक से मैंने यूट्यूब खोला और मैं ये सब चीजें जान गया? कभी नहीं। मेरी स्टोरी अलग ही थी, मैं तो BHU में आना भी नहीं चाहता था, लेकिन आज मैं ये सब चीजें बताता हूं, मुझे ये सब का पूरा अच्छे से नॉलेज है। इवन मेरे क्वेश्चन दो दिन लाइव सेशन के पहले से मेरे पांच छह क्वेश्चंस मेरे बीए आर्ट्स के पेपर में फंसे हुए हैं। इतना एनालिसिस दिमाग में आ गई अब धीरे धीरे। इस बार तो और अच्छा सिलेक्शन दिलवा सकते हैं हम लोग, क्योंकि अब और मेच्योरिटी आई है, और नॉलेज आया है, और चीजें समझ में आने लगी है मुझे। आप भी चीजें खुद समझ जाओगे। आप जब अभी सेलेक्ट हो जाओगे, एडमिशन हो जाएगा, तो आप अपने भाइयों को बताते फिरोगे कि आपका इतने पे हो जाएगा। BHU की खास बात है, बच्चे बड़े हेल्पफुल होते हैं और वो BHU के पूरे तारघाट को समझ जाते हैं बड़ा इजीली, क्योंकि बड़ा ही ट्रांसपेरेंट है ये सब चीजें। बस अवेयरनेस की जरूरत है, समझ रहे हो मेरी बात? तो कोई बात नहीं है, वीडियो बहुत लंबा हो गया होगा, लेकिन सॉरी आ, कोई अगर मेरे साइड से मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई हो, मिसबिहेव हो गया हो, कुछ बुरा लगा हो, लेकिन उसी के साथ साथ बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाई आपकी मेहनत के लिए, आपके मार्क्स के लिए, आपके एडमिशन के लिए। घर में मिठाई खिलाओ, खुद खाओ, खुश रहो, आगे अच्छा होगा, हम आपके साथ हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी जितनी भी इंक्वायरीज आ रही है मैं उसको सॉल्व करूंगा, ठीक है? तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज Uh, कोई ऐसी प्रॉब्लम्स है तो कमेंट्स करना, मैं उसको सॉल्व करूंगा। और मैं खुद आ, खुद को अपने आपकी जगह पे रख के वीडियोस बना रहा हूं, मुझे पता है कहाँ कहाँ आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तो मैं खुद ही आपको one by one one by one one by one ये तीन चार दिनों में ना पूरे डाउट्स क्लियरेंस वाले वीडियोज में दे दूंगा। तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, आपका एडमिशन, आपकी सीट लेके कोई नहीं भागने वाला है, एकदम वो आपके हाथ में पड़ी हुई है, आज भी है कल भी रहेगी, पूरे एडमिशन तक आपकी सीट आपके हाथ मिलेगा। अगर आपको मिलना है तो आपको मिलेगा। अवेयर रहने की जरूरत है, काउंसलिंग प्रोसीजर को फॉलो करना, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो हम लोग यहाँ पे। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। अच्छी सी स्माइल करिए, बाय बाय।